गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है राहुल और आप सबका स्वागत है Teaching warrior के यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर हम आपको देंगे हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट, जिसमें होंगे current affairs के क्वेश्चंस भी। Rahul Pandey official Telegram channel है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं for PDF and more informations. अगर कोई न्यू आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और पुराने लोग प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, इसमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा नहीं है। देखो संज्ञा ना अर्थ के आधार पर कितने प्रकार की होती है, पांच प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। और जातिवाचक दो तरीके से डिवाइड हो जाती है, द्रव्य और समुदाय। द्रव्य और भाव ये हमेशा एक वचन में रहते हैं, याद रखना। केरल ना व्यक्तिवाचक संज्ञा है, बुराई भाववाचक संज्ञा है, नम्रता, ये ये तीनों तो भाववाचक हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? नहीं पूछ रहा है तो आंसर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? ए। अब ये पूछ ले आपसे बुराई किस से बनी है भाववाचक संज्ञा, तो बुरा लड़का होता है ना, तो ऐसे या बुरा लड़की, बुरी लड़की होगा फिर तो वो बुरा लड़का हो जाएगा। तो ये बनी है किससे? विशेषण से, विशेषण से बनी है भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट, इसमें से बताना है कि फारसी शब्द कौन सा है। शब्द उत्पत्ति के आधार पर ना चार प्रकार के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। देखो बस्ता, खून, आज़ाद या लोटपोट। देखो लोटपोट तो अपना देश का है, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है, ये तो देश का है, ठीक है। अब आज़ादी, आज़ादी किसका है? अरबी भाषा का है, ठीक है, याद रखना। तो इसमें खून हो जाएगा, क्या हो जाएगा? खून, ठीक है। अब बस्ता किसका है? पुर्तगाली का है। किसका है? पुर्तगाली का, याद रखना प्लीज़। नेक्स्ट, इसमें से बताना है अन्य पुरुषवाचक का उदाहरण, अन्य पुरुषवाचक और सर्वनाम का उदाहरण नहीं है। सर्वनाम के भेद होते हैं आपके छः, पुरुषों का निश्चय, अनिश्चय, संबंध, प्रश्न, निज, ठीक है। और सर्वनाम के अगर पूछ लिया आपसे संख्या कितनी है, क्योंकि आजकल ना संख्या पूछता है तो ग्यारह होती है, वो सबसे पहले नंबर के ऑप्शन में देगा छः डाल के, तो आप जल्दबाजी में मत लगा के आना, ओके। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा उदाहरण नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, आ, किसका? अन्य पुरुषवाचक का, तो तुम हो जाएगा। क्यों? तुम तो क्या है, देखो जो मैं, जो बोलने वाला होता है ना वो होता है उत्तम, और जो सुनने वाला होता है वो होता है मध्यम। तो ये क्या है? मध्यम सर्वनाम का उदाहरण है, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का, ठीक है। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट सी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, वह मुझे अच्छा लगता है, वाक्य में क्रिया विशेषण बताना है। देखो लगना क्या है? क्रिया, और जो क्रिया की विशेषता बताई वो क्या होता है? क्रिया विशेषण। तो यहाँ क्या हो जाएगा? अच्छा हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका ए।
क्रिया विशेषण चार प्रकार का होता है, स्थानवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। ठीक है, प्लीज़ याद कीजिएगा ना, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मैंने उस मकान को बेच डाला, मैंने उस मकान को बेच डाला, बाकी में बताना है कारक कौन सा है। तो मकान के साथ क्या आ रहा है? को, कर्ता ने कर्म को, आंसर क्या हो जाएगा आपका? को। कारक को ही क्या कहते हैं? परसर्ग कहते हैं, याद रखिएगा। और इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या आठ है हिंदी में। किसमें? हिंदी में। एक चीज़ याद रखिए, जब भी कभी दान देने का भाव आए ना, तो चाहे को लिखा हो, फिर भी आप क्या लगाओगे उसमें? संप्रदान के लिए वाला सेंस आएगा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है, इसमें से बताना है पुल्लिंग कौन सा है। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दो ही लिंग है हिंदी में। तो थाली अच्छी है, बीज अच्छा है, देखो बीज अच्छा है, ऐसे निकलेगा ना, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, विक्रम क्रिकेट खेलता होगा, मैंने बताया ना होगा होगी, ये सब संदिग्ध में आते हैं। किसमें आते हैं? संदिग्ध में। अपूर्ण को ही तत्-, तात्कालिक बोलते हैं। ऐसे याद करो, कोई काम अपूर्ण है तो क्या कोई कहता, क्या कहता है, तत्काल खत्म करो इस काम को, कहता है ना, तो इसमें रहा आता है। ठीक है, नेक्स्ट, संतोष पाली जा रहा था, रहा था आ गया ना, तो क्या हो जाएगा? अपूर्ण भूतकाल। नेक्स्ट, अध्यापक शब्द में कितने उपसर्ग हैं? अधि प्लस आ धन पक, अध्यापक, आंसर हो जाएगा दो। कितने उपसर्ग हैं? दो। अच्छा याद रखना, उपसर्ग की संख्या संस्कृत में बाईस है, हिंदी में कितने उपसर्ग हैं? बारह। यूज करते हैं हम दस का, उर्दू में उन्नीस उपसर्ग हैं। ये वाला डाटा थोड़ा याद रख लेना, पूछ लेता है। नेक्स्ट, अनवधान शब्द में कितने उपसर्ग हैं? अन प्लस अब प्लस धान, जैसे ऊपर था ना उसी तरीके से दो हैं इसमें भी। ठीक है, नेक्स्ट, मोचा शब्द किसका पर्यायवाची? मोचा मैंने कल बताया था ना आपको, मोचा होता है केला का। केश का क्या होता है? केश का होता है क्या? कच्छ। क्या होता है? कच्छ। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, कोयल को क्या कहते हैं? बसंत दूत कहते हैं या नहीं कहते? ये आप लोग बताओगे, कोयल को बसंत दूत कहते हैं या नहीं कहते? नेक्स्ट, एक के मतलब एक, अनेक के मतलब बहुत, अनेक के मतलब बहुत, आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट, कथा शब्द का होता है कहानी, कथा होता है कहानी, और कंथा मतलब गुदड़ी। मैंने याद पता है कैसे लगा है कि गुदड़ी के लालों की सुनाई जा रही है कहानी, इस तरीके से थोड़ा सा याद किया। नेक्स्ट, देखो इसमें क्वेश्चन है आपका, आशीष, राहुल, राजा, शुक्ल और वैभव अपना कार्य में संलग्न है। बाकी में विराम चिन्ह का प्रयोग होगा। विराम चिन्ह की संख्या बीस है, उसमें से एक पूर्ण विराम हिंदी का है, बाकी उन्नीस इंग्लिश के। किसके? इंग्लिश के। दिए किसने? कामता प्रसाद गुरुजी ने दिए। और इसमें क्या यूज होगा? अल्प विराम यूज होगा। और हिंदी में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला चिन्ह है अल्प विराम। नेक्स्ट, छंदों में चरण, एक चरण की समाप्ति पे कौन सा विराम चिन्ह लगाया जाता है? तो ये लगाया जाता है अल्प विराम। अगर कहे कि दूसरे चरण की समाप्ति पे तो एक, ये इस तरीके से पूर्ण विराम, और चार चरण की समाप्ति पे डबल पूर्ण विराम आता है, ठीक है, याद रखना। अच्छा, अपूर्ण विराम किसे कहते हैं? ये अर्ध विराम इस तरीके से, पूर्ण विराम इस तरीके से, त्रुटिबोधक इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट, पाद बिंदु नहीं बताना मैंने आपको, इस तरीके से, पाद चिन्ह नहीं है, ये पाद बिंदु है, याद रखना। विषयासक्त, बड़ा आ बड़ी ई बड़ा ऊ आ जाए तो मैंने क्या बताया, दीर्घ स्वर संधि। इसमें आता है ना विषय प्लस आसक्त। यण में क्या होता है, या और बा से पहले आधे आधे आते हैं, गुण में एक मात्रा आती है, ठीक है, वृद्धि में दो मात्रा हो जाती है। नेक्स्ट, इसमें से किसमें गुण स्वर संधि नहीं है? देखो मैंने बताया था ना एक एक मात्रा आती है, इन तीनों में एक एक मात्रा आ रही है, इसमें क्या है, बड़ा ई बड़ा ऊ बड़ा आ, इसकी मात्रा में से बड़ी ई की मात्रा आ रही है, तो आंसर हो जाएगा ए। इसमें नहीं है गुण स्वर संधि, बाकी तीनों में एक एक मात्रा है ना, इनमें है। नेक्स्ट, अब्ज योनि, अब्ज योनि में कौन सा समास है? समास में विलोम क्या होता है? समास का विलोम होता है व्यास। समास का अर्थ होता है संक्षेप। समास पदों की प्रधानता पर चार प्रकार का, अर्थ के आधार पर छह प्रकार का। अब्ज योनि में होगा बहुव्रीहि समास। अच्छा बताना क्या ये विष्णु जी का पर्यायवाची है या नहीं है, ये आप लोग बताना, ठीक है, थोड़ा सा सर्च करना। बहुव्रीहि समास में कौन सा पद प्रधान होता है? अन्य पद प्रधान होता है, याद रखना। नेक्स्ट, कहा सुनी शब्द में समास बताना है, तो इसमें द्वंद्व समास होगा। द्वंद्व समास लिखना सीख लेना, इसकी बर्तनी पूछी जाती है। अव्ययीभाव में क्या होता है? पहला पद या पूर्व पद प्रधान होता है। कर्मधारय में विशेषण विशेष या उपमेय उपमान, ये याद रख लेना। नेक्स्ट, अशुद्ध शब्द बताना है इसमें कौन सा है, तो देखो अशुद्ध ये है, कुष्ठ रोग होता है। कौन सा रोग होता है? कुष्ठ रोग, कि वो कुष्ठ रोग से पीड़ित है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट, इसमें से बताना है शुद्ध वाक्य का चयन करना है कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो देखो आइंस्टीन के पास ना विलक्षण बुद्धि थी, कैसी थी? विलक्षण, विचित्र, अलौकिक, देवी, ये सब नहीं आएगा। नेक्स्ट, वह दंड देने के योग्य भोगने, वह दंड योग्य है, दंड देने के योग्य नहीं, वह दंड योग्य है, ये होगा। अच्छा एक बार आप लोग भी कंफर्म करना कि ट्वेंटी नाइन का क्या होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो मैं और ऐसे ना कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, देख लेना एक बार, नहीं तो अगले दिन इसे कंफर्म करा देंगे। वह दंड योग्य है, वैसे यही आएगा। निरामिष पता क्या होता है? निरामिष होता है जो मांस नहीं खाता, आमिष होता है मांस खाने वाला, ठीक है। तो भोजन जिसमें आमिष का कोई अंश न हो उसे कहते हैं निरामिष। निरामिष ऐसे समझ लो शाकाहारी। नेक्स्ट, यह वही व्यक्ति है जिसने मुझे धक्का दिया था। तो जो, जिसका, जिसकी, जिसके और जिसने, ये सब किसमें आते हैं? ये सब विशेषण में आते हैं। विशेषण उपवाक्य कि संज्ञा उपवाक्य में की आता है, बाकी सब आप किसमें लगा देना? क्रिया विशेषण में लगा देना। नेक्स्ट, चांदी काटना, इसका मतलब क्या हुआ? चांदी काटना, चांदी काटने का मतलब होगा धन कमाना। मुहावरा क्या होता है? लक्षणा शब्द शक्ति का होता है, अरबी भाषा का शब्द है, वाक्यांश है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, नेक्स्ट जुबान पर चढ़ना मतलब हमेशा याद आना, हमेशा याद आना। नेक्स्ट, कुछ लोग जुबान पर चढ़ जाते हैं। मलयाचल की भीलनी चंदन देत जरा है। मलयाचल मतलब कि भीलनी क्या करी, चंदन को जला देती है, तो सहज उपलब्ध वस्तु की कोई कीमत नहीं होती, याद रखना। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट, वसुदेव के पुत्र ने कंस, कंस के नीचे दे रखा है ना ये, तो क्या हो जाएगा? संज्ञा पद बंद हो जाएगा। नेक्स्ट है हिंदी शब्द सागर किसका है, लिखा हुआ बताओ। तो ये लिखा हुआ है श्याम सुंदर दास का। किसका है? श्याम सुंदर दास। नेक्स्ट, अर्चना अत्यंत सुंदर है, इसमें शब्द में विशेषण बताना है, तो क्या है? सुंदर, ठीक है। अत्यंत क्या हो जाएगा? प्रविशेषण हो जाएगा। नेक्स्ट, कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है, कैसा लाल? सिंदूरी लाल। तो इसमें बताना क्या है, तो ये गुण है, क्या है? गुण है। नेक्स्ट, इसमें से संख्यावाचक बताना है, तो ये हो जाएगा कुछ, अनिश्चित संख्यावाचक हो जाएगा। यह घोड़ा अच्छा है, घोड़े के पहले अगर सर्वनाम लगाओ तो क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण। नेक्स्ट, इस पर्वतमाला में बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, विशेषण शब्द की विशेषता प्रकट करने वाले विकल्प बताना है। अच्छा, कैसे पहाड़ हैं? ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। पहाड़ की विशेषता क्या है? ऊंचे ऊंचे। और कैसे ऊंचे ऊंचे? बहुत ऊंचे ऊंचे। तो बहुत क्या हो जाएगा यहाँ? प्रविशेषण हो जाएगा। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है विशेषण कौन सा है? उचित मूल्य, तो ये हो जाएगा। जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विशेषण। आंसर हो जाएगा ये। नेक्स्ट, समझदार गुणवाचक है, विशेषण के भेद बताओ। क्वेश्चन नंबर पाँच जवाब दोगे आप। नेक्स्ट, जिस संज्ञा या सर्वनाम से जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जा रही है उसे कहते हैं विशेष, और जो विशेषता बताता है उसे कहते हैं विशेषण। नेक्स्ट, टेबल टेनिस प्रतियोगिता की मेजबानी कौन करेगा? तो सबसे ज़्यादा टीटी कौन बनता है? ये बनता है अमेरिका। अमेरिका समझता है अपने आप को टीटी है क्या? टीटी मतलब नेता है समझ। नेक्स्ट है, एफबी ने किस राज्य में 32 मेगावाट अक्षय परियोजना के लिए घरेलू कंपनी क्लीन मैक्स के साथ समझौता किया? तो ये कर्नाटक है, थोड़ा सा याद रख लेना, ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे और स्टेशनों में फेस मास्क न लगाने में पाँच सौ रुपये का जुर्माना है, इसे मक्खन क्वेश्चन लगा लेना, पूछ लेगा इसे। हाल ही में एशियन वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 119 किलो भार उठाकर क्लीन एंड जर्क में नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। अगर जब वर्ल्ड रिकॉर्ड बनते हैं ना तो वो क्वेश्चन आते हैं, तो मीराबाई चानू है, इसे भी मक्खन क्वेश्चन लगाना। अच्छा, कर्णम मल्लेश्वरी ना पहली वेट लिफ्टर है, हैं अपने आगे है नहीं बोलना चाहिए। और ये कहाँ की है? ये आंध्र प्रदेश की है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट, भारत ने अपने पहले मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान में सहयोग के लिए किससे, फ्रांस से साथ समझौता किया। ये भी मक्खन क्वेश्चन है, ये भी या आ सकता है, आने के बहुत चांस है। ईट स्मार्ट सिटी चैलेंज और ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज, ये ना आवास और शहरी, ऐसे याद रखो सिटी, और यहाँ पे भी क्या आ रहा है सिटी, शहर और शहर आ रहा है ना, ऐसे याद कर लेना, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, तो इतने क्वेश्चन थे, तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा। पचास से ज़्यादा, पचास प्लस क्वेश्चन थे, तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा, थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा। आज अगर आप लोग सपोर्ट करते हो ना तो बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा मुझे, क्योंकि पता नहीं कुछ चीज़ें गड़बड़ मतलब सही नहीं चल रही हैं आजकल। तो बस आप लोगों से एक उम्मीद है कि आप शेयर करोगे, एंड आज कर देना बस, बाकी कल से करना या मत करना वो कल से देख लेंगे, मगर आज कर देना प्लीज़, ठीक है। इसी के साथ अपना अपना का ध्यान रखना, कोई डाउट आया हो ना तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, वहाँ मैं आप लोगों को ज़रूर रिप्लाई करूँगा। जय हिंद, जय भारत।